हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Patwal job update में। आज हम बात करेंगे उत्तराखंड प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में। तो आप सभी को पता होगा गतिमान बाईस सौ सत्तासी पदों की भर्ती प्रक्रिया गतिमान है। तो उसी के संबंध में जो NIOS वाले प्रशिक्षण बेरोजगार छात्र हैं उनके लिए हाईकोर्ट ने राहत दी है, उनको भी प्राथमिक शिक्षक भर्ती में शामिल करने को लेकर जो याचिका दायर की गई थी उसके संबंध में कल जो सुनवाई हुई थी तो हाईकोर्ट ने उस पर आदेश जारी करते हुए कहा है कि उनको भी भर्ती प्रक्रिया में शामिल किया जाए, यानी कि NIOS वालों को भी अब भर्ती प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा। तो कल ये खबर आई थी, ठीक है, आज इसका ऑफिशियल आ जाएगा। तो हम पूरी डिटेल से चर्चा करेंगे कि इनको किस टाइप से मौका मिलेगा, क्योंकि भर्ती प्रक्रिया अंतिम दौर में है तो लगभग इसमें सिर्फ 500 के आसपास पद बचे हुए हैं। तो इनका सिलेक्शन किस तरफ से होगा, किस तरफ से होगा और इनका जो मेरिट है वो किस बेस पे बनेगी, इनका जो गुणांक का प्रोसेस है वो किस टाइप से बनेगा। साथ ही हम बात करेंगे कि उनको इस भर्ती में मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। साथ ही इनके जो फाइनल हेयरिंग है वो अभी हुई नहीं है, क्योंकि ये अभी इनकी फाइनल हेयरिंग, हेयरिंग होनी है जून में। उसके बाद कोर्ट इन पर क्या आदेश जारी करता है, क्योंकि जिन लोगों के द्वारा यहाँ पे फॉर्म भरे होंगे बाईस सौ सतासी पदों पर, ठीक है, उनको तो मौका मिलेगा, लेकिन जो नए नए NIOS वाले छात्र हैं, जिसमें सैंतीस हज़ार के आसपास बताए जा रहे हैं, जो नए छात्र हैं उनके लिए सरकार फिर से फॉर्म रीओपन करती है या क्या प्रोसेस होता है, यह आपको सिर्फ फाइनल हियरिंग के बाद पता चलेगा। इनको सिर्फ अभी काउंसलिंग प्रक्रिया में शामिल करने को कहा गया है, लेकिन इनकी फाइनल हियरिंग नहीं होगी, फाइनल सिलेक्शन इनका नहीं होगा जब तक हाई कोर्ट की जो फाइनल हियरिंग नहीं होनी है उसके बाद इनको नियुक्ति मिलेगी। अगर इनका सिलेक्शन हो भी जाता है तो इनका नियुक्ति रोक दी जाएगी जब तक कि कोर्ट का फाइनल डिसीजन ना आ जाए, जो कि जून में होना है। तो पहले हम इसको डिटेल से चर्चा कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा एक एक पॉइंट कि इसमें इनका सिलेक्शन किस टाइप से होगा या नहीं होगा। हाईकोर्ट में हजार डीएलएड अभ्यर्थियों को मिली है राहत। हाईकोर्ट ने गुरुवार गुरुवार को सैंतीस हजार डीएलएड अभ्यर्थियों की बड़ी राहत दी है। कोर्ट ने डीएलएड NIOS प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थियों को राजकीय प्राथमिक विद्यालयों में सहायक अध्यापक के पदों पर चल रही नियुक्ति प्रक्रिया में काउंसलिंग में शामिल करने को लेकर दायर याचिका याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए याचिकाकर्ताओं को काउंसलिंग में शामिल करने के निर्देश दिए हैं। याचिकाकर्ताओं को काउंसलिंग में शामिल करने के निर्देश दिए हैं। मामले की सुनवाई कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश संजय कुमार मिश्रा एवं न्यायमूर्ति आर सी खुलवे की खंडपीठ की की पूर्व में कोर्ट में हुई इन भर्तियों को सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में शामिल करने को, को होने से रोकने के लिए 10 फरवरी 2021 को शासनादेश माम शासनादेश मामले पर आदेश पर रोक लगा दी थी। मामले के अनुसार नंदन सिंह बोहरा, निधि जोशी, गंगा देवी, सुरेश चंद्र गुरुजान गुरुरानी, संगीता देवी और गुरमीत सिंह ने हाईकोर्ट में याचिका दायर कर राज्य के 10 फरवरी 2021 के शासनादेश को चुनौती दी थी। अधिवक्ता सी डी बहुगुणा ने बताया कि याचिकाकर्ताओं ने 2019 में NIOS से दूरस्थ शिक्षा माध्यम से डीएलएड प्रशिक्षण प्राप्त किया था। उनकी इस डिग्री को मानव संसाधन एवं एनसीटी द्वारा मंजूरी मिली थी, मान्यता भी दी दी गई थी, लेकिन सरकार ने 10 फरवरी 2021 को यह कहते हुए उन्हें काउंसलिंग से बाहर कर दिया था कि सरकार के पास कोई स्पष्ट गाइडलाइन नहीं है। सहायक अध्यापक की प्राथमिक की बाईस सौ सतासी पदों की भर्ती प्रक्रिया भी गतिमान है।
अब मैं आपको बताता हूँ। हाईकोर्ट ने कहा कि याचिकाकर्ताओं को काउंसलिंग प्रक्रिया में शामिल किया जाए, मतलब जितने भी लोगों के द्वारा यहाँ पे याचिका लगाई गई थी, तो जो नए अभ्यर्थी होंगे तो सरकार उनको फॉर्म फिर से रीओपन करती है नहीं, क्योंकि इसमें सैंतीस हज़ार लगभग आपके छात्र हैं और सबने तो यहाँ पे अप्लाई नहीं किया था, क्योंकि सरकार ने उनको कहा था कि इनको नई भर्ती में हम ऐड करेंगे, वर्तमान शिक्षक भर्ती में हम इनको शामिल नहीं करेंगे। लेकिन अब इनको वर्तमान शिक्षक भर्ती में भी ऐड कर लिया गया है। अब क्या होगा कि सैंतीस हज़ार लोगों के द्वारा तो यहाँ पे फॉर्म डाले नहीं होंगे, फॉर्म सिर्फ जो याचिका करता है उनके द्वारा डाले होंगे, क्योंकि कई ऐसे छात्र हैं जिन्होंने चार सौ इक्यावन वाली भर्ती में तो फॉर्म डाले हैं, साथ ही उनके द्वारा बाईस सौ सत्तासी पदों की भर्ती प्रक्रिया में भी फॉर्म डाले गए थे। तो जिनके द्वारा फॉर्म डाले होंगे उनको तो नियुक्ति मिलेगी, उनकी काउंसलिंग होगी, लेकिन उनको फाइनल सिलेक्शन नहीं मिलेगा जब तक कोर्ट की फाइनल हियरिंग नहीं हो जाए, जो जून में होनी है। अभी NIOS वालों की फाइनल हियरिंग नहीं हुई है, उनको सिर्फ नियुक्ति देने की बात कही गई है, लेकिन उनको, उनकी काउंसलिंग प्रक्रिया होगी। जब उनका फाइनल सिलेक्शन होगा, जब उनकी नियुक्ति लिस्ट जारी होगी, तो उनको उनको रोक दिया जाएगा जब तक कि हाई कोर्ट का फाइनल डिसीजन ना आ जाए। तो जो नए छात्र होंगे उनके लिए सरकार देखते हैं क्या करती है, कैसे उनको फॉर्म रीओपन करती है या वो दोबारा फॉर्म भरते हैं, वो सारा का सारा कोर्ट पर डिपेंडेंट है जबकि जब तक फाइनल डिसीजन ना आ जाए। और साथ ही चार सौ इक्यावन वाली भर्ती प्रक्रिया में उनको शामिल कर, कर लिया जाएगा, क्योंकि सरकार ने पहले ही कहा था कि आपको नई शिक्षक भर्ती में मौका मिलेगा। और वर्तमान शिक्षक भर्ती में क्या होगा अब, क्योंकि मैंने बताया कि पाँच सौ के आसपास पद हैं, भर्ती प्रक्रिया अंतिम चरण में है, तो जो पता चला है लगभग दो सौ इक्यासी के लगभग ऐसे छात्र हैं जो याचिकाकर्ताओं में शामिल थे, इनको भी मौका मिलेगा। लगभग इतने थे, दो सौ इक्यासी कंफर्म नहीं है ये, दो सौ इक्यासी के आसपास जो NIOS वाले छात्र हैं जिनके द्वारा याचिकाकर्ताओं को यहाँ पे शामिल करने की मांग की है। लेकिन जो तेरह जून को जो अब इनका जो डिसीजन आना है उसमें अगर हाई कोर्ट ये कहता है कि सबको मौका दिया जाए तो सबको मौका मिलेगा, नहीं तो जो दो सौ इक्यासी के आसपास आपके NIOS वाले छात्र हैं याचिकाकर्ता, सिर्फ उन्हीं को मौका मिलेगा। ठीक है, तो ये सिर्फ सारा का सारा डिपेंडेंट हाई कोर्ट पे है कि क्या इसमें क्या होता है। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप, राजकीय विद्यालयों में सहायक अध्यापक के पदों पर नियुक्ति का मामला कोर्ट ने याचिकाकर्ताओं को काउंसलिंग में शामिल करने के निर्देश दिया है। तो इसमें कोर्ट के द्वारा सिर्फ याचिकाकर्ताओं को कहा गया है, जब फाइनल डिसीजन आएगा उसके बाद इसमें पता चलेगा। तो सबसे बड़ी बात, जो एन आयुष वाले छात्र हैं, बेरोजगार छात्र, वो काफ़ी लंबे समय से आपने देखा होगा कि जो नंदन सिंह बोरा वाला केस था उसमें काफ़ी लंबी प्रोसेस चल रही थी, क्योंकि हर नियुक्ति लिस्ट में, हर काउंसलिंग लिस्ट में ये मेंशन करके आ रहा था कि ये भर्ती नंदन सिंह बोहरा वाली कोर्ट केस है उसके अधीन चल रही है और ये आपकी भर्ती प्रक्रिया कोर्ट के अधीन चल रही है। तो अब उसका फाइनल डिसीजन आ चुका है। काफ़ी बड़ी खुशखबरी भी है NIOS वालों को, क्योंकि वो काफ़ी लंबे समय से यहाँ पे आंदोलनरत थे और क्योंकि उनका मामला ये था कि हमको भी शिक्षक भर्ती में मौका मिल जाए, तो कोर्ट के द्वारा उनको राहत दी गई है। उनको भी शुभकामनाएं, क्योंकि वो भी भर्ती के लिए एलिजिबल थे, क्योंकि उनको यहाँ पे शिक्षा जो आपका मिनिस्टर वो है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे कहा गया है कि एक सेकेंड, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मानव संसाधन एवं एनसीटी के द्वारा भी उनको मान्यता दे दी गई थी। जब इनको मान्यता मिल गई थी तो इनको, इनका हक बनता था कि वो प्राथमिक शिक्षा भर्ती में शामिल हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उनको मान्यता यहाँ पे दे दी गई थी। अब इनको मान्यता मिल चुकी थी पहले, लेकिन उत्तराखंड सरकार ने बिना किसी सूचना के उनको बाहर कर दिया था, ठीक है, काउंसलिंग प्रक्रिया। अब वो ऐड हो चुके हैं, उनको भी प्रक्रिया में शामिल कर लिया जाएगा। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यही है कि जब इनका फाइनल डिसीजन होगा, तेरह जून के आसपास इनकी फाइनल है, वो हेयरिंग है कोर्ट में, तो उसमें क्या होगा कि हाई कोर्ट क्या बोलता है। अगर हाई कोर्ट सबको मौका देता है, क्योंकि सैंतीस हज़ार के आसपास हैं, अगर सबको फॉर्म वो करेंगे तो फिर से फॉर्म रीओपन करने पड़ेंगे, ऐसा तो पॉसिबल नहीं लग रहा, क्योंकि रीओपन होने में, क्योंकि भर्ती प्रक्रिया अंतिम चरण में है। साथ ही क्या होगा कि जो दो सौ इक्यासी के आसपास जो याचिका करता है उनको इसमें मौका मिलेगा, तो उनको तो मौका मिल सकता है क्योंकि उनके द्वारा यहाँ पे अप्लाई किया था, फॉर्म डाला गया था। ये थी आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़। इसके बाद भी अगर किसी को कुछ प्रॉब्लम होती है या कुछ पूछना चाहता है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए ओपन है, आप कमेंट कर सकते हैं। साथ ही आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और एन आई ओ एस वाले जो छात्र हैं, जो हमारे व्यूअर हैं, उनको भी शुभकामनाएं। आपका डिसीजन आ चुका है, आपको शुभकामनाएं, ठीक है। अब नेक्स्ट जो काउंसलिंग लिस्ट आएगी उसमें भी इनको शामिल कर लिया जाएगा। लेकिन इनका गुणांक किस टाइप से बनेगा, क्योंकि डाइट, डीएलएड, बीएड और जो एन आई एस वाले अब ऐड किए गए, इनका जो गुणांक है वो किस बेस पे बनेगा, ये भी देखने को मिलेगा आपको कि सरकार इस पर क्या क्या नियम बनाती है। धन्यवाद।